नमस्कार दोस्तों, माता रानी की जय हो। मैं आशा करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ और सकुशल होंगे। दोस्तों, मैं समय-समय पर आपके लिए अनेक प्रकार की आकर्षित करने के लिए उपाय की विधियां लेकर आती हूँ, जिनसे कि आप अपने जीवन में आने वाली समस्याओं को दूर कर सकें। लेकिन यदि सैकड़ों प्रयासों के बाद भी आपकी समस्या ज्यों की त्यों बनी है तो आप हमें स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कभी भी संपर्क कर सकते हैं। दोस्तों, झिझकने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यदि हम दुख की घड़ी में ही किसी के काम ना आ सकें तो इतने पूजा पाठ और तपस्या का क्या फ़ायदा। तो आप जब चाहें निसंकोच हमें फ़ोन कर सकते हैं। आपकी बात हमसे डायरेक्ट करवाई जाएगी। आपको अपनी हर समस्या का समाधान मिलेगा, जिनसे आपके जीवन का सारा सुख चैन छीन लिया है। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं आज के उस शक्तिशाली विधि की, उस चमत्कारी totke की, जिससे जीवन में ढेर सारी खुशियां भरने वाली हैं। हमेशा की तरह आज भी मैं आपको एक सात्विक आकर्षण विधि ही बताऊंगी और हर बार की तरह ही इस विधि के लिए जो जो सामग्री चाहिए वो आपके घर में बड़ी ही आसानी से मिल जाएगी। दोस्तों, आज मैं बात करने वाली हूं आपकी अपनी रसोई की उस सामग्री की जिसके प्रयोग से आप अपने बिगड़े काम बना सकते हैं। मैं बात कर रही हूं लहसुन और लौंग की। जी हाँ, लहसुन और लौंग, जिसे आयुर्वेद में एक महत्वपूर्ण स्थान दिया गया है। लहसुन का प्रयोग तो हर भोजन में, हर व्यंजन में होता ही है। लहसुन और लौंग को आयुर्वेद में सौ रोगों की एक दवा कहा गया है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार लहसुन राहु और केतु पर सीधा असर करता है, यानी कि लहसुन के उपयोग से आप राहु केतु के दोषों को भी ठीक कर सकते हैं। आपके जीवन में अगर कोई अवरोध आ रहा है, कोई रुकावट आ रही है या आपका कोई काम होते होते रुक रहा है, तो लहसुन आपको शत प्रतिशत उसमें सफलता दिलाएगा। अगर आपके जीवन में कोई बहुत बड़ी समस्या है जिसे आप संभाल नहीं पा रहे, तो लहसुन से आप इससे निजात पा सकते हैं। लहसुन की पांच कलियां आपके अपने जीवन को पूरी तरह से बदल सकती हैं। ज्योतिषी तौर पर देखा जाए तो राहु केतु आपके जीवन में अवरोध लाते हैं। आप कितनी भी मेहनत कर लें, पर राहु और केतु आपके काम को बनने ही नहीं देते और आपको अपने किए हुए कार्य का संपूर्ण फल नहीं मिल पाता।
तो दोस्तों, आपकी समस्या किसी भी प्रकार की क्यों ना हो, चाहे प्यार की समस्या हो, व्यापार की समस्या हो, शादी ब्याह की समस्या हो, हर समस्या के लिए मैं लेकर आई हूँ लहसुन का एक ऐसा अद्भुत totka जिससे आप सभी समस्याओं का समाधान पा सकते हैं। दोस्तों, आज की विधि को आपको रविवार को करना है। इसके लिए आपको चाहिए लहसुन की पांच कलियां और साथ ही इसमें आपको चाहिए पांच लौंग, एक काला धागा। दोस्तों, सबसे पहले आपको लहसुन की एक आकार की पांच कलियां, पांच लौंग लेनी है। एक धागे लेना है आपको जो काले रंग का हो तो बहुत बेहतर है, और उसमें लहसुन की कली और लौंग को बांध लें। फिर इस माला को हाथ में लें। अब इसे हाथ में पकड़कर ग्यारह बार मंत्र का उच्चारण करना है और वो मंत्र है ओम ह्रीम फट अनुका या वही तरविका आकर्षित करीत। इस माला को जला दें और इसकी राख को पानी में बहा दें। दोस्तों, विधि के पूरा होते ही आपको महसूस होगा कि आप जिसे कंट्रोल में करना चाहते हैं वो आपकी तरफ आकर्षित होने लगा है, खुद आपसे बात करने लगा है और आपकी हर बात को मानने भी लगा है। मैं प्रार्थना करती हूँ कि आज की विधि आपके जीवन में जरूर कोई बदलाव लेकर आए, लेकिन आप इस विधि का इस्तेमाल किसी गलत उद्देश्य से बिल्कुल ना करें। यदि आपका कोई सवाल है या आपके जीवन में किसी भी प्रकार की कोई समस्या है, आप हमें स्क्रीन पर दिए हुए नंबर्स पर कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं, गुरु माता जी से संपर्क कर सकते हैं। आज के वीडियो में बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।